हे एवरीवन, मैं अनु आज आपको law of attraction की सच में बहुत ही कमाल की स्टोरी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप ये स्टोरी सुन रहे हो तो ये आपके लिए डेफिनेटली एक साइन है कि आपको अगर कुछ भी इम्पॉसिबल लगता है तो वो इम्पॉसिबल नहीं है, बस ये आपका एक लिमिटिंग बिलीफ है जो आपको परेशान कर रहा है और आपके विश को पूरी नहीं होने दे रहा है। इसीलिए आप इस स्टोरी को लास्ट तक बिल्कुल सुनना और आप जो भी चाहते हो वो क्रिएट कर सकते हो इस ट्रस्ट के साथ सुनना। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। स्टोरी लिखने वाली गर्ल ने लिखा है कि जब मैनिफेस्टेशंस होते हैं तो सच में वो पागल कर देने वाले होते हैं। मेरे लिए सबसे बड़ा सबक यह था कि आप जो चाहते हैं आप उसे अट्रैक्ट नहीं करते, बल्कि आप जो हैं आप उसे आकर्षित करते हैं। मेरे परिवार में हर कोई लंबा था और मेरे लिए फाइव फीट वन इंच होना वास्तव में शर्मनाक था। मैं चाहती थी कि मेरी हाइट पाँच फीट छः इंच हो जाए, लेकिन मेरे डॉक्टर के साथ साथ मेरे घर वालों ने भी मुझे यह कहा कि यह करना असंभव है, यह बिल्कुल पॉसिबल नहीं है क्योंकि मेरी एज हो चुकी है। तो मुझे पाँच फीट एक इंच हाइट को ही एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था। जब मुझे law of attraction के बारे में पता चला तब मुझे अचानक एहसास हुआ कि मैं क्यों अपनी हाइट को लेकर बुरा फील कर रही हूँ। मुझे ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है और मैं बुरा फील करके ही अपने हाइट के लिए रेजिस्टेंस क्रिएट कर रही हूँ, जो कि मुझे लंबा होने से रोक रहा था, क्योंकि हर दिन मेरा ध्यान अपनी छोटी हाइट पे जाता था, जिसकी वजह से मेरी हाइट नहीं बढ़ पा रही थी। तो मैंने डिसाइड किया कि अब बहुत हुआ, मैं ऐसा अपने साथ और नहीं करूँगी, मैं खुद के दुश्मन नहीं बनूंगी। मैं हर दिन रस्सी कूदने लगी, स्वस्थ भोजन करने लगी और मेडिटेशन करती थी। मैं पहले से ही महसूस करने लगी कि मेरी हाइट पाँच फीट छः इंच हो चुकी है और मैं यह हर दिन नाटक करती थी कि मेरी हाइट उतनी हो चुकी है और चीज़ें बदलने लगी। यहाँ इन्होंने एक्ट एज इफ टेक्निक का यूज़ किया है। कंटिन्यू करते आगे स्टोरी को। सबसे पहले जब मैंने यह ड्रामा करना स्टार्ट किया कि मेरी हाइट पाँच फीट छः इंच हो चुकी है, तो मेरे अंदर बिल्कुल ऐसी इच्छा नहीं हो रही थी कि मुझे अपने हाइट को मैनिफेस्ट करना है या कुछ मेरे को खुद के लिए करना है, क्योंकि मुझे पहले से ही यह एहसास था कि मैं लंबी हूँ, मैं पाँच फीट छः इंच की हो चुकी हूँ। और यहाँ पर ही जादू हुआ।
मैंने यह अभिनय इतने अच्छे से किया कि मुझे इस चीज़ पर पूरा विश्वास हो गया और इस विश्वास ने ही मेरे अवचेतन मन में इसकी छवि डाल दी और मैं वास्तव में बढ़ने लगी। जब मैं एक मंथ के बाद अपने डॉक्टर के पास गई तो वो मुझे देखकर चौंक गए थे, क्योंकि वास्तव में मैं काफ़ी लंबी हो गई थी। मैं पहले पाँच फीट एक इंच की थी और अब मैं पाँच फीट चार इंच की हूँ, जबकि मुझे कहा गया था कि मैं बिल्कुल भी बढ़ नहीं सकती, मेरी एज ज़्यादा हो गई है। ज़्यादातर लोग कहेंगे कि वन मंथ में पाँच फीट एक इंच से पाँच फीट चार इंच बढ़ना असंभव है, लेकिन याद रखें, यह सोसाइटी के द्वारा सिर्फ आपके माइंड में एक लिमिटिंग बिलीफ डाला गया है। एक बार जब आप इन बिलीफ्स को पार कर जाते हैं तो आपकी सीमा सिर्फ स्काई होती है। आप जो भी चाहते हैं आप वो पा सकते हैं। यदि आप सोचते और विश्वास करते हैं कि आप कर सकते हैं तो वास्तव में वो चीज़ आपके रियल लाइफ में मैनिफेस्ट हो सकती है। याद रखें, आप खुद से झूठ नहीं बोल रहे हैं, आप सिर्फ उस कंपन ऊर्जा से जुड़ रहे हैं जो पहले से ही पाँच फीट छः इंच की है। मतलब आप अभिनय कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं और विश्वास कर रहे हैं कि आप पहले से ही पाँच फीट छः इंच हैं। जब मुझे यह विश्वास था कि मैं पाँच फीट छः इंच की हो चुकी हूँ, तब भी मैं पाँच फीट एक इंच की ही थी, लेकिन मैं लंबी और आत्मविश्वास को महसूस करती थी। मैं कपड़े, पैंट, स्कर्ट ये सब कुछ लंबे साइज़ का देखती थी, ना कि मैं छोटा देखती थी। मैं लगातार यह विजुअलाइज करती थी कि मैं अपने कजिन्स और भाई बहन की बिल्कुल हाइट की हूँ, और मैं यह भी विजुअलाइज करती थी कि मेरे जो रिलेटिव्स हैं वो मेरी तारीफ़ करते हैं कि मैं कितनी ज़्यादा लंबी हूँ। मैं अपने लंबे पैरों की कल्पना करती थी, विजुअलाइज करती थी और मैं खुद से कहा करती थी कि मेरे पैर काफ़ी लंबे और सेक्सी हैं। कभी-कभी मेरे पैरों और घुटनों में पेन होता था तो मैं यह सोचती थी कि ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि मैं लंबी हो रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा उत्साहित भी महसूस नहीं करती थी क्योंकि मुझे पता था कि इससे भी रेजिस्टेंस क्रिएट होता है। मैं सिर्फ सामान्य महसूस करती थी। मैं ऐसा अभिनय करती थी कि जैसे ये होना ही था और यही चीज़ होनी थी। मैं ग्रेटिट्यूड लिखने में भी बहुत ज़्यादा बिजी नहीं थी।
मैंने बहुत ज़्यादा कल्पना भी नहीं करी, क्योंकि उससे मुझे महसूस होता कि मैं विश्वास करने के लिए बहुत कुछ कर रही हूँ, मैं Manifestation के लिए बहुत ज़्यादा ट्राई कर रही हूँ, जिसकी वजह से मुझे यह विश्वास हो जाता कि मैं उतनी लंबी नहीं हूँ। इसीलिए मैंने बहुत ज़्यादा ट्राई नहीं किया, मैंने बस मान लिया था कि मैं पाँच फीट छः इंच की हो चुकी हूँ। मैं बस अच्छा महसूस करती थी और मैं पहले से ही यह अभिनय करती थी कि मैं वह थी। मेरे हाइट में मैनिफेस्ट करने के पीछे यही राज था कि मैं पहले से ऐसा सोचती थी कि वो चीज़ मेरे पास पहले से ही मौजूद है, ना कि मुझे मैनिफेस्ट करना है मेरे सपनों की हाइट को। आप सभी का धन्यवाद। Thank you thank you thank you universe. वाह, इनकी स्टोरी वाकई कमाल की थी। लोग हमें बहुत पीछे करते हैं, हमें नकारात्मक सिखाते हैं, गलत गलत बातें बता देते हैं और हम बच्चे होते हैं तो उन पर बिलीव भी कर लेते हैं। बट हमें बिलीव करके हार नहीं मानना चाहिए। और इन्होंने कितने अच्छे तरीके से अपनी लाइफ को ऑब्जर्व किया और ये भी ऑब्जर्व किया कि ये क्या क्या करेंगी तो इनकी Manifestation पूरी होगी। और इन्होंने आप जैसा देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करी है, बहुत ज़्यादा ट्रिक्स टेक्निक्स यूज़ नहीं किए हैं और वाकई ऐसा करना चाहिए। मैं भी आप लोगों को बस एक ही चीज़ बताती हूँ कि एक सिर्फ एक चीज़ ट्राई करो, अफर्मेशंस ट्राई करो, जिससे आपको बिलीव हो जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा टेक्निक्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उससे हमें ये लगेगा कि हम बहुत ज़्यादा हमें कुछ करना है, Manifestation हमारी वजह से होगा, जबकि ऐसा नहीं होता। यूनिवर्स हमें डिलीवर कर देता है जैसे ही हम बिलीव करते हैं। तो आपको भी अगर कोई कुछ गलत बता रहा है कि ये होना पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल है, तुम पागल हो, ये वो कुछ भी इस तरीके की बातें बता रहा है, तो उस टाइप के पर्सन से दूर हो जाओ, बात मत सुनो। वो अपने लिमिटिंग बिलीफ्स को आप पे थोप रहे हैं, आप पे डाल रहे हैं, आपको उनकी बात मानने की ज़रूरत नहीं थी। जब पहले टीवी, साइकिल, एयरप्लेन इन सब का भी आविष्कार हो रहा था तो कहीं ना कहीं उन लोगों को भी रोका जाता था कि तुम्हारी बातें फालतू की हैं, लेकिन उन्होंने बात नहीं मानी, तभी जाके आज इन चीज़ों का आविष्कार हुआ। तो आपको भी अगर कुछ चाहिए और लोग आपसे बोलते हैं या खुद आपके मन में आता है कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, तो अपने खुद को भी चुप कराओ, सामने वाले को भी चुप कराओ कि नहीं, ऐसा नहीं है, हमारी कोई लिमिट नहीं है और हम जो चाहें वो पा सकते हैं। मैंने इनकी स्टोरी बहुत इंजॉय करी और इन्होंने काफ़ी बेहतर ढंग से भी अपनी स्टोरी को लिखा था, सब कुछ क्लियरली। हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हो तो मुझे मेल के थ्रू बताओ या Instagram पे मैसेज करो। और आप अपनी success story शेयर करना चाहते हो तो मुझे Instagram पे लिखकर सेंड कर सकते हो, मेल के थ्रू बता सकते हो या कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हो। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. God bless you all.